हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि फ्रेंड्स एक छोटा सा आपके लिए एक update है। जैसे कि आप जानते हैं Borneo स्कीमेटिक ने एक full diode value bitmap feature इन्होंने update किया है। ये बिग update है उनका जो कि आज ही इन्होंने update किया है। जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी सारे यहाँ पर मॉडल्स हैं। आईफोन के इन्होंने तकरीबन सारे ही fifteen pro max, fifteen pro max तक यहाँ पर इन्होंने जो Diodevalue है वो update की है। ये है क्या मैं आपको भी बताऊंगा। जैसे आप देख सकते हैं एंड्रॉयड में इन्होंने भी स्टार्ट किया है nine A nine, Redmi eight और ओप्पो के, और आपको रेडमी नोट टेन प्रो ये वाले मॉडल्स आपको मिल जाएंगे। तो ये Diodevalue है क्या? जैसे कि फ्रेंड्स हम पहले देखा करते थे, अगर आपके कहीं का भी आपको पैड वैल्यू आपको चेक करनी है या कहीं का भी GR वैल्यू आपको देखनी है तो आप आईसीओ के अंदर अगर आप देखना चाहते हैं तो आप इस तरह से आप आकर के आईसी के अंदर आप यहाँ पे वैल्यू को मैच किया करते थे। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपको कहीं पे कंपोनेंट्स की वैल्यू अगर देखनी है तो आपको ये ऑप्शन नहीं था, क्योंकि फ्रेंड्स कभी लाइन आपकी शॉर्ट हो जाती है, कभी लाइन आपकी ओपन हो जाती है, कभी लीकेज कंडीशन में चला जाता है, तो आपको वैल्यू चेक करने के लिए कोई ऑप्शन नहीं था। तो यहाँ पे फ्रेंड्स इन्होंने क्या किया है, जैसा कि मैं आपको बता दूं, तो फ्रेंड्स इन्होंने क्या किया है, जैसे कि हम यहाँ पे आ करके इनका जो Diodevalue है bitmap में, यहाँ से आकर के हम Diodevalue से इनका यहाँ से हम आईसी ऑन बोर्ड ओपन करके ये चेक किया करते थे। बट फ्रेंड्स यहाँ पे bitmap जैसे ही आप ओपन करेंगे, मैंने यहाँ पर रेडमी नाइन ए का bitmap ले लिया हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स इन्होंने एक फ्यूचर को ऐड किया है, जिसे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए, जैसे ये हमारा D C to D C I C है। अगर मैं अगर इसकी वी पी एच लाइन की बात करूँ तो पहले हमको इस तरीके से सिर्फ ट्रैक मिलती थी कि कहाँ जा रही है और यहाँ पे लाइन का नाम। लेकिन अगर आप यहाँ पर इसका अगर GR वैल्यू अगर चेक करना चाहते हैं कि यहाँ पे कितना GR वैल्यू होना चाहिए, कि ढाई सौ होना चाहिए, तीन सौ होना चाहिए, कितना होना चाहिए, तो उसके लिए यहाँ पे शो पैड इन्फो का ऑप्शन दिया गया है, ये देख सकते हैं। जिसे आप यहाँ पे शो पैड इन्फो करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इस सप्लाई का नाम भी आ गया है V S Y S, voltage for system. और दूसरा अगर ये क्वालकॉम हैंडसेट होता तो यहाँ पे वी पी एच लिखा होता, वी पी एच पावर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं three twenty five, zero point three five. अगर आप नॉर्मल मल्टीमीटर से करेंगे तो थ्री ट्वेंटी फाइव दिखेगा आपको। तो ज़ीरो हम ये चार डिजिट का मल्टीमीटर है जहाँ पे आपको zero point three two five ohms की यहाँ पर आपको वैल्यू देखने को मिल जाएगी। देख सकते हैं आपको यहाँ पर शो पैड इन्फो करना है। अगर आप ये यहाँ पे से टिक हटा देंगे तो सिर्फ ट्रैक दिखेगा आपको, लेकिन अगर आप यहाँ पर इस तरीके से अगर आप इसको क्लिक करते हैं तो आपको देख सकते हैं यहाँ पे हर जगह का इन्होंने एक मल्टीमीटर के थ्रू इन्होंने ये वाला यहाँ पे वैल्यू दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स एक चीज़ आपको बता दूं, आपके पास जो मल्टीमीटर है उसके अप्रॉक्सीमेटली ही आपको चेक करना है। ये प्रॉपर वैल्यू नहीं होती है, जो आपके पास मल्टीमीटर है उसके हिसाब से यहाँ पर आपको वैल्यू शो करेगी। चलिए बक लाइन की भी हम वैल्यू चेक कर लेते हैं। तो पावर एसी के पास चलते हैं, देख सकते हैं ये यहाँ पे इसका पावर एसी है M T six three five seven C R V. तो जैसे मैं यहाँ पे आता हूँ तो ये देख सकते हैं ये हमारी बक कॉइल्स है। तो बक कॉइल्स में कितना जे आर आ रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ज़ीरो पॉइंट फोर वन। तो ये इतनी लो वैल्यू आती है तो आप ये ना समझें कि ये लाइन शॉर्ट है, इसे में बीप भी मारेंगे कुछ बक कॉइल्स में। देख सकते हैं यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट वन वन फाइव की वैल्यू आपको मॉडम में मिलेगी। ये नेटवर्क के लिए होती है हमारी सप्लाई, और ये we core ये के हमारी डिजिटल सप्लाई होती है, कोर सप्लाई सीपीयू के लिए। और ये प्रोसेसर वन ये देख सकते हैं ये सीपीयू की सप्लाई होती है हमारी। और ये वीपीए जो कि फोर जी पी ए के लिए सप्लाई जाती है, ये वीपीए सप्लाई है हमारी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आप जी आर देखेंगे तो इसमें चार सौ के आसपास जी आर आ रहा है, मतलब वैल्यू इसमें जो ओम्स की वैल्यू हो रही है। यहाँ पे zero point zero eight three यहाँ पे शो कर रही है। और अगर यहाँ पे देखेंगे आप तो ज़ीरो पॉइंट फोर वन, और अगर मॉडम में देखेंगे तो ज़ीरो पॉइंट वन वन फाइव। तो इस तरीके से। और अगर यहाँ पे देखेंगे वी एस वन जो होती है इसकी हायर एल तो यहाँ पे आपको four zero six, zero point four zero six. तो यहाँ पे फ्रेंड्स एक नया फीचर आ चुका है ये, जिसमें आप इसका जी आर वैल्यू भी चेक कर सकते हैं। अगर हम आई सी में अगर जाएं तो देखते हैं, ये तो कंपोनेंट्स का जी आर वैल्यू बता रहा है। तो यहाँ पे आई सी के अंदर भी अगर हम चेक करेंगे तो इन्होंने आई सी के अंदर भी कहाँ पे ओएल आना चाहिए, कहाँ पे वैल्यू आनी चाहिए, सारा चीज़ इन्होंने बता दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं वी आई ओ जो हमारा इनपुट आउटपुट वोल्टेज होता है one point eight two sixty seven के आसपास। तो फ्रेंड्स ये एग्जैक्ट एक्यूरेट वैल्यू नहीं होती है, आपके पास जो मल्टीमीटर है उसके हिसाब से यहाँ पे आपको वैल्यू देखने को मिलेगी। यहाँ पे ओएल आएगा, देख सकते हैं ओपन लाइन है, जब आप आईसी लगाएंगे उस टाइम पे यहाँ से ऑडियो की सप्लाई बाहर जाती है। ये माइक का सप्लाई हो गया, माइक बायस सप्लाई यहाँ से आउटपुट होगी, ये माइक वगैरह के लिए है। ये अडेप्टर डिटेक्शन की पिन है, एसीसी डिटेक्शन देख सकते हैं। सीरियल क्लॉक, सीरियल क्लॉक के दो लाइनें यहाँ पर, इनेबल वन इनेबल ज़ीरो। ये एस पी एम आई हमारी प्रोटोकॉल्स है। और यहाँ पे देख सकते हैं डी एम डी पी की सप्लाई में आपको थ्री नाइन्टी नाइन और डी पी में पाँच सौ पाँच। ये देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है इसमें, पाँच सौ और चार सौ में सौ ओम्स का डिफरेंस है, सौ मिली ओम्स का। तो आपको देखना है आपके मल्टीमीटर के हिसाब से क्या वैल्यू शो करती हैं। अगर वी बैट की सप्लाई देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं वी बैट में टू नाइन्टी फोर इसमें शो कर रहा है। तो फ्रेंड्स इन्होंने जो भी मल्टीमीटर से इन्होंने ये वैल्यू निकाली है, जो वैल्यू यहाँ पे इन्होंने लिखी है वही वैल्यू ये आपको देख सकते हैं इसके ऊपर यहाँ पे भी शो हो रही है, ऊपर भी देख सकते हैं यहाँ पर टू नाइन फोर यहाँ पे भी वैल्यू शो हो रही है। तो फ्रेंड्स ये एक नया फीचर आया था bitmap के अंदर, तो ये मैंने आपको बता दिया है। बाकी आपको डायग्राम की अगर प्रॉपर नॉलेज सीखनी है तो ज्वाइन कर सकते हैं फ़ोन फिक्स हैदराबाद। और भी जो भी सोल्यूशंस आएंगे आपको बताते रहेंगे। ये देख सकते हैं ये इतने सारे आपको मॉडल्स आपको आईफोन के मिलेंगे। ये इन्फिनिक्स और रेडमी और सैमसंग के कुछ मॉडल्स इन्होंने डाले हैं, एम पंद्रह, zero five, zero two five, zero three five. तो ये सारी चीज़ें फ्रेंड्स। और आपको प्रॉपर अगर से आपको हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर या ई की ट्रेनिंग लेनी है तो ज्वाइन कर सकते हैं। फ़ोन फिक्स हैदराबाद हमारा ऑनलाइन कोर्स भी आ चुका है जो कि बीस सितंबर से है। ये हमारी एक डेमो वीडियो है, इसको जा कर के देखिए। और ऑनलाइन में आपको क्या क्या मिलने वाला है यहाँ पे आपको सारा चीज़ बताया जाएगा। और अगर आपको सॉल्यूशंस के वीडियोस देखने हैं, ये शॉर्ट वन मिनट के वीडियोस है जिसमें काफ़ी सारे सॉल्यूशंस आपको मिलेंगे मॉडल के हिसाब से, देख सकते हैं, पोको हो या जो भी हो, तो सारा चीज़ यहाँ पे हम शॉर्ट वीडियो ये फास्ट बूट मोड में देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए फ्रेंड्स, शेयर करिए, हमारे चैनल को फॉलो करिए और यूट्यूब पे भी जाइए, Mobicare solutions फ़ोन फिक्स आप फॉलो कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। मिलते हैं इसी तरह से किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much friends.